राजे सुरी नर्श्री देरादून में आपका स्वागत है ये आज कल भाईयों बहनों सीजनल फ्लावर बहुत लगाए जा रहे हैं और बिना सीजनल फ्लावर के हमारे घरों में हमारे बगानों में हमारे गार्डन्स में सोबह नहीं आ पाती तो सीजनल फ्लावर के वारे में आज हम बताएंगे ये है डायन्थस और ये जो पौधे आप यहाँ देख रहे हैं ये साल्विया है और इसके आगे आप पौधे जो देख रहे हैं आपको सबसे पहले तो हम ये बताएंगे कि हम इसको वीज बोने के लिए इसका रो बटेरियल कैसे त्यार करते हैं तो आप देखिए ये है कोको पीट एंड और गैनिक मेनियोर आप देखिए इसमें कोको पीट थ्री और गैनिक मेनियोर थ्री रेसो में और परलाइट और बर्मिकुलाइट बन बन रेसो में आपको मिलाना पड़ता है उसके बाद हम इसको इस तरह से बैड में फैला देते हैं आपको दिखाते हैं इस तरह से बैड में फैला करके बीज बो देते हैं और बीज बो करके हम इसके उपर पेपर बिशाने के बाद हम इसमें कुछ दिन ऐसे ही छोड़ देते हैं फिर हमारी पौद उबनी शुरू होती है, और पौद उबती है, धीरे-धीरे बड़ी होती है, हम इसी कंडिशन में इसको सिफ्ट कर देते हैं, और सिफ्ट करते हैं, तो पौद इस कंडिशन में आ जाते हैं, और पौदे जब इस कंडिशन में आ जाते हैं, तो हम सेल करना श तो आप देखिए यह सारी पॉद जो है यह देहलिया है हमारे पास हमने देहलिया सीट और यह तयार होगे पॉले अब हम इनको सिप्ट करके शेल फूल कर देंगे इसी प्रकार से बहुत सारे फूल पोदे अब हमारे पास पॉली बैक्स में भी तयार हो गए हैं और आप प्रड़।